तो नमस्कार दोस्तों, आज इंडिया की सबसे बड़ी paint company Asian Paints Limited company ने अपने क्वार्टर टू के रिजल्ट्स को पब्लिश कर दिया है। और यहाँ पे देखें तो यहाँ पे मिले जुले रिजल्ट्स हमें दिखाई दे रहे हैं। कुछ पैरामीटर्स में कंपनी ने ग्रोथ दिखाई है, लेकिन क्वार्टर क्वार्टर बेस पे कंपनी में जो पैरामीटर्स हैं उसमें हमें कमी दिखाई दे रही है। पहले हम बात करते हैं नंबर्स की, उसके बाद बात करेंगे थोड़ी सी इसके रीजंस के बारे में। हम पहले बात करें नंबर्स की, तो इस क्वार्टर में जो कंपनी के रेवेन्यूज आए हैं वो हैं आठ हज़ार चार सौ अट्ठावन करोड़ रुपए, जबकि पिछले क्वार्टर में कंपनी के रेवेन्यूज आठ हज़ार छः सौ सात करोड़ थे और पिछले साल के सितंबर दो हज़ार इक्कीस के क्वार्टर में जो कंपनी के रेवेन्यूज थे वो थे सात हज़ार छियानवे करोड़ रुपए। यहाँ आप देखें तो क्वार्टर क्वार्टर बेस पे कंपनी के जो रेवेन्यूज हैं वो दो परसेंट कम हुए हैं, लेकिन ईयर ऑन ईयर बेस पे देखें तो ये नाइनटीन परसेंट से इंक्रीज हुए हैं। तो जो नंबर हमें क्वार्टर क्वार्टर बेस पे कम होते दिखाई दे रहे हैं और ईयर ऑन ईयर बेस पे हाई दिखाई दे रहे हैं, उसका मैं जो समझता हूँ वो रीज़न ये है कि हम देखें तो कौन से क्वार्टर के हैं रिजल्ट, ये जुलाई, अगस्त, सितंबर, ये तीन महीने के हैं। और हम बात करें इंडिया की तो यहाँ पे मानसून का वेदर रहता है तो पेंट लोग अपने घरों में कम करवाते हैं। और साथ साथ बात करें इंडस्ट्रियल की भी, तो कंपनी को जो रिवेन्यूज आते हैं वो मेनली रिटेल इन्वेस्टर से भी काफ़ी अच्छे से आते हैं और बाकी जो इंडस्ट्रियल पेंट है या जो बड़े बड़े बिल्डर्स हैं वहाँ से भी आते हैं। लेकिन हम जनरल बात करें तो इन तीन महीनों में कंपनी का बिजनेस थोड़ा सा कम ही रहता है, क्योंकि बारिश का मौसम है तो कोई भी अपने घर में पेंट वगैरह जल्दी से कराना पसंद नहीं करता है। लेकिन अब जैसे आने वाला क्वार्टर है, इसमें दिवाली है और न्यू ईयर है, तो उसमें कंपनी की सेल्स ऑटोमेटिक बूस्ट हो जाती है। तो उस हिसाब से देखें तो उसकी वजह से मुझे थोड़े से यहाँ पे जो ये कंपनी के रिजल्ट्स हैं वो मिले जुले दिखाई दे रहे हैं। इसके बाद बात करें कंपनी के ऑपरेटिंग प्रॉफिट की, तो इस क्वार्टर में कंपनी का ऑपरेटिंग प्रॉफिट आया है बारह सौ अट्ठाईस करोड़ रुपए, जबकि पिछले क्वार्टर में पंद्रह सौ छप्पन करोड़ था और पिछले साल के सितंबर दो हज़ार इक्कीस के क्वार्टर में कंपनी का ऑपरेटिंग प्रॉफिट नौ सौ चार करोड़ था। यहाँ पे देखें तो कंपनी के ऑपरेटिंग प्रॉफिट में काफ़ी ज़्यादा इक्कीस परसेंट की कमी आई है क्वार्टर क्वार्टर बेस पे, लेकिन ईयर ऑन ईयर बेस पे देखें तो छत्तीस परसेंट से इंक्रीज हुआ है कंपनी का ऑपरेटिंग प्रॉफिट। इसके बाद बात करें कंपनी के ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन की, तो इस क्वार्टर में कंपनी के ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन भी कम हुए हैं। पंद्रह परसेंट का ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन आ रहा है, जबकि पिछले क्वार्टर में ये अट्ठारह परसेंट था और पिछले साल के सितंबर दो हज़ार इक्कीस क्वार्टर में कंपनी का ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन तेरह परसेंट था। तो यहाँ पे देखें तो क्वार्टर क्वार्टर बेस पे कंपनी का ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन तीन परसेंट कम हुआ है, लेकिन ईयर ऑन ईयर बेस पे देखें तो ये दो परसेंट इंक्रीज ही हुआ है। उसके बाद बात करें कंपनी के नेट प्रॉफिट की, तो इस क्वार्टर में कंपनी के नेट प्रॉफिट आए आठ सौ चार करोड़ रुपए, जबकि पिछले क्वार्टर में ये एक हज़ार छत्तीस करोड़ थे और पिछले साल के सितंबर दो हज़ार इक्कीस क्वार्टर में छः सौ पाँच करोड़ थे। यहाँ आप देखें तो क्वार्टर क्वार्टर बेस पे कंपनी का जो नेट प्रॉफिट है वो बाईस परसेंट कम हुआ है, लेकिन ईयर ऑन ईयर बेस पे देखें तो ये तैंतीस परसेंट इंक्रीज हुआ है।
अब जो हम बात कर रहे थे सीजनल बिजनेस की, थोड़ा जो हमें लगता है ये, तो यहाँ पे हम इसको अगर पिछले साल के सितंबर क्वार्टर से कंपैरिजन देखेंगे तो ये ज़्यादा बेटर रिजल्ट हैं, क्योंकि सेम मौसम होता है, सेम चीज़ें हैं, उन्हीं तीन महीनों के रिजल्ट से कंपेयर करेंगे तो ज़्यादा अच्छा है। पिछले तीन महीने से कंपेयर करेंगे तो उतना ज़्यादा रिजल्ट हमें ठीक है नहीं लगेंगे। अब हम बात करते हैं अगले पैरामीटर की। अगला हम देखें तो अर्निंग पर शेयर, इस क्वार्टर कंपनी की अर्निंग पर शेयर आई है आठ रुपये सोलह पैसे की, जबकि पिछले क्वार्टर में दस रुपये साठ पैसे थी और पिछले साल के सितंबर दो हज़ार इक्कीस क्वार्टर में छः रुपये इक्कीस पैसे थी। तो यहाँ पे देखें तो क्वार्टर क्वार्टर बेस पे जो कम हुई है, लेकिन ईयर ऑन ईयर बेस पे देखें तो कंपनी के अर्निंग पर शेयर में भी इकतीस परसेंट का यहाँ पे जो है ग्रोथ मिला है कंपनी को। तो सर देखें तो मिले जुले रिजल्ट हमें यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं, लेकिन जो मेन कंपैरिजन इसमें है वो हम सितंबर 2021 क्वार्टर को सितंबर 2022 के क्वार्टर से करेंगे तो ही हमें क्लियर पिक्चर इन रिजल्ट्स की दिखाई देगी। और उस हिसाब से देखें तो कंपनी रिजल्ट्स में कहूँगा कि मिले जुले नहीं है बल्कि अच्छे रिजल्ट्स हैं। कंपनी ने पिछले साल के क्वार्टर के मुकाबले इस साल के क्वार्टर में काफ़ी अच्छी ग्रोथ दिखाई है। अब हम बात करते हैं कंपनी के करंट शेयर प्राइस की। तो आज के में कंपनी का करंट शेयर प्राइस आ रहा है तीन हज़ार एक सौ बयालीस करोड़ रुपये। और इस शेयर प्राइस के हिसाब से आपको बता दूं, ये कंपनी आज के में एक हाईली ओवर वैल्यूड कंपनी है, क्योंकि कंपनी बहुत ही बढ़िया है, नंबर वन कंपनी है इंडिया की और बहुत ही अच्छे क्लाइंटेज हैं, बिजनेस बहुत स्ट्रॉन्ग है, तो ऑलरेडी कंपनी को काफ़ी हाई वेटेज मिलती है, इस वजह से कंपनी ओवर प्राइस ही रहती है मोस्टली। अगर हम बात करें स्टॉक के पी बाई ई की भी, तो 80 का स्टॉक का पी बाई चल रहा है, जो कि बहुत ही हाई है कि कंपनी उतना पैसा नहीं कमाती, लेकिन कंपनी का प्राइस उसके हिसाब से बहुत हाई है। यही मतलब होता है पी बाई ई का। और साथ साथ इंडस्ट्री की पी बाई भी हाई चल रही है, क्योंकि आने वाला टाइम वैसे भी अगले तीन महीने का जो है वो पेंट की कंपनी के लिए बहुत ही बढ़िया रहने वाला है, तो इस वजह से आज की डेट में ओवर प्राइस ही चल रहे हैं। तो अगर आपने ऑलरेडी इस कंपनी में इन्वेस्ट किया हुआ है तो बहुत ही बढ़िया परफॉर्मेंस है, कोई दिक्कत ही नहीं है। आने वाला टाइम भी कंपनी का अच्छा है, तो आप बिल्कुल उसको होल्ड करके रखिए अगर आपने शेयर्स लिए हुए हैं। हाँ, अगर आप नया पैसा डालना चाहते हैं तो उसके लिए मैं आपको एडवाइस करूंगा कि आप थोड़ा वेट कीजिए, कंपनी का पी बाई थोड़ा कम आ जाए, थोड़ा मॉडरेट रेट पे या फेयर प्राइस पे उससे नीचे मिले, तभी आप इस कंपनी में अपना नया पैसा इन्वेस्ट करेंगे तो ज़्यादा फायदा हो पाएगा। लेकिन कंपनी के जो रिजल्ट्स आए हैं उसके बारे में आपको डिटेल नॉलेज दे दी है। आज के लिए इतना ही रखते हैं। Thank you so much.